Welcome to Legal Awareness Web Series. आज के इस एपिसोड में हम बात करेंगे उस पिटीशन की जो कई बार लिस्ट हुई और फाइनली कल Supreme Court में सीजेआई साहब की बेंच ने उसे सुना। न्यूज़पेपर्स में, टीवी चैनल्स पे इस पे काफ़ी डिस्कशन हुआ, जिसमें ये कोर्ट से रिक्वेस्ट की गई थी कि india का जो नाम दिया हुआ है india article1 में, वो हटा दिया जाए और bharat नाम रहना चाहिए। अब चीफ जस्टिस ऑफ india ने बहुत सही कहा कि भाई bharat तो ऑलरेडी नाम है article1 में, जैसे आप जानते हैं संविधान में लिखा है India that is Bharat shall be union of states. तो ये इस तरह की गैर ज़रूरी पिटिशंस पर कोर्ट का टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। मैं ये समझता हूं कि कोर्ट को इसमें कुछ पेनल्टी लगानी चाहिए थी। उन्होंने बहुत नरमी बरती और कहा आप कंसर्न मिनिस्ट्री को रिप्रेजेंटेशन भेज दें। बात यह कि ये चीप पब्लिसिटी के लिए पिटीशन की गई है। bharat शब्द ऑलरेडी मौजूद है article1 में, और कितनी जगह से हम india हटाएंगे। ये जो पेटिशनर हैं, इन्होंने पूरी रिसर्च पता नहीं की है या नहीं की इस मामले में। 677 जगह पे india शब्द आया है संविधान में। आप कहां कहां से हटाएंगे? संविधान में जो अमेंडमेंट करना है उसकी कोई पावर Supreme Court के पास नहीं है। अमेंडमेंट अगर करना है तो वो संसद को करना है। संसद में इस समय बहुत अच्छी मेजॉरिटी लोकसभा में और ऑलमोस्ट मेजॉरिटी राज्यसभा में भी है, और शायद इसमें कुछ और अपोजिशन दल भी इसमें सपोर्ट कर दे। ले आइए संविधान में संशोधन। अगर इससे हिंदू राइट की फीलिंग्स कुछ सेटिस्फाई होती हैं india शब्द हटाने से, तो हटा दें। ये जो नाम की कंट्रोवर्सी है, ये 2012 में आरएसएस चीफ मोहन भागवत जी ने भी एक स्टेटमेंट दिया था जब दिल्ली का अनफॉर्चुनेट गैंग रेप हुआ था कि इस तरह के क्राइम्स जो हैं वो bharat में नहीं होते, लेकिन they frequently occur in India. फिर कांग्रेस के गोवा के एक एमपी ने भी ये पहले सजेशन दिया था कि ये वर्ड india ड्रॉप कर दिया जाए article1 से। कर्नाटका के जो बीजेपी चीफ मिनिस्टर हैं येदियुरप्पा, उन्होंने भी 2012 में इस तरह का सजेशन दिया था। तो ये जो पिटीशन है ये एक कुछ खास एक थिंकिंग है जिसमें india जो है उस शब्द पर एतराज है। मैं ये समझता हूं कि ये जो Symbolism में हम जा रहे हैं, नाम बदल रहे हैं शहरों के। शेक्सपियर ने लिखा था what is there in the name. अरे भाई रोज का नाम कुछ और भी बदल दोगे तब भी उसमें से वही मीठी मीठी खुशबू आएगी जैसी आती है।
हम नाम बदल रहे हैं और गवर्नेंस पे हमारी क्या हालत है वो दिख रही है कि एम्स में नर्सेज स्ट्राइक कर रही हैं कि उनके पास पीपीई नहीं है। ये Symbolism से बेड़ा गर्क हो जा रहा है। अरे भाई, कुछ हद तक Symbolism सही लगता है, लेकिन सिर्फ Symbolism हो वो मुनासिब नहीं है। आइए इस इशू को लीगली जरा समझने की कोशिश करते हैं कि ये कहा जाता है कि हमारा एक देश है और दो नाम हैं, क्योंकि संविधान में india और bharat दोनों आ गए, तो जरा ये पूरी नाम की कंट्रोवर्सी को समझते हैं। डिस्कवरी ऑफ india में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने जो उन्होंने जेल से लिखी थी, 1942 से 46 तक वो जेल में रहे थे और फिर 46 में ये पब्लिश हुई थी। उन्होंने जिक्र किया है india हमारा नाम है, हिंदुस्तान है, bharat है हमारा नाम। अगर आज भी आप देखें तो india और bharat संविधान में आ गया और जो हमारा सबसे बड़ा नारा है जय हिंद, उसमें हिंद नाम आ गया। और आपको मालूम है कि जय हिंद का नारा जो है इसका हैदराबाद का कनेक्शन है कि कलेक्टर साहब के बेटे थे ज़ैनुल आबिदीन, जर्मनी पढ़ने गए थे और उन्होंने इंजीनियरिंग की थी, बाद में उन्होंने आजाद हिंद फौज ज्वाइन की थी। ये उन्होंने क्वाइन किया था ये नारा जय हिंद का। india को ग्रीक्स ने इंडिके कहा, लैटिन में india कहा गया। फिर इसकी जो ज्योग्राफिकल सिचुएशन थी कि इंडस के इस तरफ हम थे, पर्शियंस जो थे उन्होंने हिंदुस्तान कह दिया। ये जो स्थान वर्ड है ये संस्कृत का है, मैं अभी इसके बारे में बताऊंगा सावरकर ने इसमें क्या बात कही। तो ऐसा लगता है कि bharat जो है वो तो एक नेटिव नेम है और india जो है वो एक फॉरेन नेम है। अब अगर पुरान्स में चले जाएं, first AD of Christian era में, उसमें आर्यवर्त और bharat, जम्बूद्वीप, जम्बूद्वीप जो है वो एक नेचुरली प्रोवाइडेड टेरिटरी है कि साहब हिमालय से लेके समुंदर तक होगी। और इसमें जो आइडिया है bharat का, ब्राह्मणिकल लिटरेचर में अगर जाएं, वो रिफर करता है एक सोशल ऑर्डर को, और उसमें पॉलिटिकली ऑर्गेनाइज एंटिटी की तरह bharat जो है एज एन आइडिया नहीं है। जो हमारा ये एक सोशल ऑर्डर है जो ब्राह्मणिकल लिटरेचर में जिसका जिक्र हो रहा है, इसमें एक और खास बात थी कि चारों वर्णा जो सिस्टम है उसकी तरीके से ये सोशल ऑर्डर रहेगा। और इस सोशल ऑर्डर के बारे में यह भी कहा गया कि जो अर्थ है वो इम्प्योर नहीं है। इम्प्योर आदमी हो जाता है वर्णा सिस्टम के एक खास वर्ग के कांटेक्ट से। तो ये जो सोशल ऑर्डर है ये कास्ट सिस्टम पर बेस्ड है, ये हिरार्कियल सोशल ऑर्डर है। इस सोशल ऑर्डर में इक्वालिटी का वो कंसेप्ट जो संविधान के अनुच्छेद 14 में है वो नहीं था। फिर अगर मैं आपको ले चलूं पीवी काने जो सबसे बड़े धर्मशास्त्रास के राइटर हैं, कई वॉल्यूम्स में हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्रा लिखी है, वो कहते हैं कि the Vishnu and the Brahma and other Purans proudly assert that Bharatvarsh is land of action, karma bhumi. This is patriotism of sort, but not of the kind we see in Western countries. Bharatvarsh itself comprised numerous countries, underline कर लीजिए, numerous countries from the most ancient times. There was no doubt a great emotional regard for Bharatvarsh or Aryavrat as a unity for many centuries among all writers from religious point of view. Underline कर लीजिए, religious point of view, though not from political standpoint. Underline कर लीजिए, political standpoint. Therefore, one element of modern nationalhood, that is being under same government, was wanting. Unquote. ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये काने कह रहा है जो इतना बड़ा ऑथर है हिस्ट्री ऑफ धर्मशास्त्र का। ये बात सही है कि हमेशा से एक एस्पिरेशन रही है कि भारतवर्ष में सारे ये जितने कंट्रीज हैं ये सब एक अम्ब्रेला के तहत आ जाएं, और जो इस कंट्री की फाउंडेशन है वो एक mythical founder of race king Bharat जो है, दुष्यंत और शकुंतला के जैसे माने जाते हैं कि कोई सम्राट हो वो सबको एक साथ कर दे। अब ये जो कॉलोनियल पीरियड में जब आप आ जाते हैं तब भी ये एक idea of Bharat as a social period रहता है, लेकिन उससे पहले मुगल्स का पीरियड हो गया, दिल्ली सल्तनत का पीरियड हो गया। तो आइए जरा हिस्टोरियन बिपिन चंद्र पाल से समझते हैं, जिनका ये कहना है कि ये जो आइडिया है कि एक पॉलिटिकल सॉवरेन होगा और एडमिनिस्ट्रेटिव सेंट्रलाइजेशन होगा, ये दो डायमेंशंस जो हैं ये मौजूद नहीं थे आर्यन पीपल की जीनियस में। और वो कहते हैं the unity of India was neither racial nor religious nor political nor administrative. It was a peculiar type of unity which may be described as cultural. ये बात बिल्कुल सही है कि कल्चरल यूनिटी की बात हो रही है। ये बात सही है कि जो हिंदू, अ, कल्चर है वो एक डोमिनेंट, अ, कल्चरल नैरेटिव इस कंट्री की रही है from the early period and early history. अब बिपिन चंद्र पाल कहते हैं कि मुगल्स के आने के बाद क्या हुआ, a new and more united, more organic, though not yet fully organized national life and consciousness came in that we had before. तो अब आप ये देखिए कि ये मुगल्स का कंट्रीब्यूशन है कि उन्होंने एक united organise administrative unit provide की। और आपको मालूम है कि औरंगजेब के अंडर में सबसे बड़ी टेरिटरी एक सेंट्रलाइज्ड सेंट्रल गवर्नमेंट के तहत आई। तो बिपिन चंद्र पॉल कहते हैं कि political unity was achieved and added to existing cultural unity of Bharat, allowing India to develop, Indians to develop a complete sense of belonging together, irrespective of religion and other considerations. मैं ये समझता हूं कि ये मुगलों का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। और आपको मालूम होना चाहिए कि बाबर और हुमायूं के अलावा जितने मुगल किंग्स हैं वो सब इंडियन हैं, india में पैदा हुए हैं, बाई बर्थ इंडियन नेशनल हैं। और इसीलिए 1904 में इकबाल इसी को आइडिया को रिफ्लेक्ट करता है जब कहते हैं सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा, हिंदी हैं हम वतन हैं, हिंदी हैं हम वतन हैं, हिंदोस्तां हमारा। और आप देखिए कि इसीलिए 1905 में जब बंगाल का पार्टीशन हुआ तो हिंदू और मुस्लिम साथ में वंदे मातरम गा रहे थे, साथ में रंग दे बसंती सोला गा, गा रहे थे। ये जो आइडिया डिवीजन का आएगा, ये बात का आइडिया है इकबाल के आइडिया में, जिसमें वो हम सबको कहते हैं हिंदी है हम वतन हैं, वो एक irrespective of religion and caste and other consideration है। सावरकर ने इस हिंदी को हिंदू बना दिया और उन्होंने डिवीजन कर दिया पात्र भूमि और पुण्य भूमि, और उन्होंने कहा यहां के जो सिटीजन्स हैं जो पुण्य भूमि भी समझते हैं वो होंगे, और उसमें क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स का एक्सक्लूजन हो गया, इसीलिए ये एक्सक्लूजनरी थ्योरी है। और उन्होंने सिंधुस्तान कहा आर्यवर्त को, और ये जो, अ, सिंधु वाला मामला है ये जाहिर है कि एक ज्योग्राफिकल मामला है, और फोनेटिक एवोल्यूशन की तरफ इशारा किया और उन्होंने इसको प्रिफर किया। आर्यव्रत जरा सा एक पेरोकियल और नैरो माइंडेड आइडिया लग रहा था। उसके बाद वो डिबेट होगी, और ये डिबेट जो संविधान सभा में हुई है इसमें कोई मेजर डिस्कशन इस तरीके से नहीं हुआ कि इसमें india वर्ड ना आया जाए। थोड़ी सी देर की डिबेट हुई है। अगर आप देखेंगे article1 पे मेजर डिबेट हुई है कि क्या इसे यूनियन ऑफ स्टेट्स कहना चाहिए या यूनियन ऑफ प्रदेशास कहना चाहिए या यूनियन ऑफ रिपब्लिक्स कहना चाहिए, इस पे ज्यादा बड़ी डिबेट हुई है। कमलापति त्रिपाठी, आपको मालूम है रेलवे मिनिस्टर भी रहे हैं, उन्होंने कहा कि साहब ये जो हमने लिखा है कि india that is bharat, इसके बजाय हमने करना, करना चाहिए bharat that is india.
ये नहीं बात मानी गई। ये बात कही गई कि bharat वर्ड जो है ये भाई हमारी एंशिएंट हिंदू टेक्स्ट में भी है, ये हमारी कल्चर को रिफ्लेक्ट करता है। गांधी जी के नेतृत्व में जो हमने फ्रीडम मूवमेंट लड़ा था उसमें हम bharat माता की जय का नारा लगाते थे। कई लोगों ने, हरगोविंद पंत ने, राम सहाय ने, एच वी कामत ने सजेशन दिया कि हमको फ्री आयरिश स्टेट का जो संविधान है 1937 का, उसके article4 की तरह जहां कंट्री का नाम आयर मेंशन्ड है और बाद में लिखा है इन इंग्लिश आयरलैंड, इसी तरह हमको bharat मेंशन करना चाहिए और कहना चाहिए इन इंग्लिश लैंग्वेज india. इनमें से कोई सजेशन माने नहीं गए। प्रीतम सिंह ने कहा कि भाई bharat जो है इसका सिंबॉलिक सिग्निफिकेंस है और ये सिग्निफिकेंस बहुत इंपॉर्टेंट है। भार्गव दास ने कहा कि उनको कोई सीरियस ऑब्जेक्शन नहीं है article1 में, और ये जब इसमें वर्ड bharat आ गया है, जो bharat की सोल और हार्ट है, तो वो इससे सेटिस्फाई हो गए। एन एन गाडगिल जो हैं उन्होंने भी इस बात पे कहा कि इस बात पे कोई ख़ास उनको एतराज़ नहीं है। और बी ए मंडेला जो थे उन्होंने भी इस पे थोड़ी सी बहुत पार्टिसिपेट किया। मेजर जो बात है वो ये कि इस मुद्दे को लेके कोई मेजर बहस नहीं हुई, जो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। बहस इस तरह की हुई जैसे किसी मेंबर ने कहा कि साहब india को यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ india कहा जाए, या यूएसएसआर की तरह india का नाम हो, या india को article1 में ही सेकुलर सोशलिस्ट फेडरेशन कहा जाए। शिब्बन लाल सक्सेना का सजेशन इस तरह का था। आपको ताज्जुब होगा, ये डिबेट भी हुई कि यूपी को आर्यव्रत कहा जाए या यूपी को हिंदुस्तान कह दिया जाए। आर के सिधवा ने रिफर किया कि 1938 में ऑल india कांग्रेस कमेटी में यह बात हुई थी कि यूपी कांग्रेस कमेटी का नाम यूपी हिंदुस्तान कांग्रेस कमेटी रख दिया जाए, या फिर यूपी को अयोध्या कह दिया जाए, या अवध कह दिया जाए, या गंगा कह दिया जाए। ये जो नामों की बहस है, मैं ये समझता हूं कि ये इतनी इंपॉर्टेंट चीज नहीं है। संविधान में हम बहुत सी चीज बहुत लोगों से बोरो करते हैं। ये कह देना कि संविधान का में वर्ड india जो है ये दासता की निशानी है, ये बात सही नहीं है। राष्ट्रपति भवन हमारा अंग्रेजों का बनाया हुआ है, Supreme Court अंग्रेजों की बनाई हुई। अरे जितने आपके मेजर कानून हैं, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ, इंडियन पीनल कोड अंग्रेजों का बनाया हुआ, इंडियन एविडेंस एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट अंग्रेजों का बनाया हुआ। पूरा जो हमारा लीगल सिस्टम है ये कॉमन लॉ पर बेस्ड है लीगल सिस्टम। और आपको एक बात इतनी ज्यादा मैं बता देता हूं बड़ी, कि जब संविधान बना तो अनुच्छेद 105 में जहां पार्लियामेंट के मेंबर्स की प्रिविलेजेस का जिक्र है, उसमें लिखा हुआ था कि privileges Indian members of parliament की वो होंगी जो प्रिविलेजेस हाउस ऑफ कॉमन्स के मेंबर्स की हैं। वो ज्यादा बड़ा स्लेवरी की सिंबल थी। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट हुआ और फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट में अब ये प्रोवाइड कर दिया गया कि प्रिविलेजेस मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट की वो होंगी जो at the commencement of forty fourth amendment parliament की थी। और कमेंसमेंट ऑफ फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट पे क्या प्रिविलेजेस थी? जो हाउस ऑफ कॉमन्स की थी। यानी जब भी आपको bharat की पार्लियामेंट के मेंबर्स की प्रिविलेजेस देखनी है, आपको हाउस ऑफ कॉमन्स की प्रिविलेजेस देखनी पड़ेंगी। वो ज्यादा बड़ी दास्ता की निशानी है। मेरे हिसाब से प्रिविलेजेस को कोडिफाई कर देना चाहिए। लेकिन ये कि संविधान जो है वो बैग ऑफ बोरोज है। अज खुद तजर्बे क्यों कीजिए, जो दूसरों के तजर्बे हैं उनसे सीखिए। गिव एंड टेक होती है सिविलाइजेशन में। india जो है वो india ही रहेगा, चाहे उसे आप हिंद कहें, हिंदुस्तान कहें, bharat कहें। ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि देश में सब bharat के नागरिकों को समान अधिकार हों, सब bharat के नागरिकों को हम इक्वालिटी दें, bharat में यूनिटी हो। ये जो Symbolism है और Supreme Court का इन, अ, इस्तेमाल इस Symbolism को करने के लिए मैं समझता हूं बिल्कुल गलत है। लीगल अवेयरनेस वेब सीरीज आपको पसंद आती है तो मेरी रिक्वेस्ट है कि फेसबुक पे और ट्विटर पे हमें लाइक करें, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर क्लिक करें। अब हमने लीगल अवेयरनेस के नाम से एक ऐप बना दिया है जो आप गूगल ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर डाउनलोड करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो एक मिस कॉल दे दें, ऐप आप तक पहुंच जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच।